Hello students, Jharkhand academic council ने क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ के लिए फिर से प्रोग्राम रीशेड्यूल कर दिया है। जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया भी था कि चूँकि एग्ज़ाम का पैटर्न चेंज हुआ है तो एग्ज़ाम का जो शेड्यूल किया गया था, एग्ज़ाम का जो डेट शीट जारी किया गया था, एग्ज़ाम का जो सीमा तय किया गया था कि किस डेट में कौन सा एग्ज़ाम होने वाला है, उस डेट शीट में थोड़ा सा परिवर्तन किया गया। लेकिन उसके साथ जो एग्ज़ाम का पैटर्न है, डेट है, उसमें कोई छेड़छाड़ नहीं किया। जो पहले डेट जारी कर दिया था छः फरवरी से लेके होने वाला था एग्ज़ाम, वो एग्ज़ाम का डेट सेम रहेगा। यानी ना एग्ज़ाम के डेट में चेंज हुआ है, ना ही कोई सब्जेक्ट में चेंज हुआ है। एग्ज़ाम का डेट और एग्ज़ाम का सब्जेक्ट एज it is है, जैसे आप पहले आप देखे हैं वही रूटीन रहेगा। रूटीन में ज़रा भी छेड़छाड़ नहीं किया गया, सिर्फ टाइम चेंज किया गया। साथ ही साथ कुछ नोटिफिकेशन दिए गए हैं जिसको समझने की ज़रूरत है ताकि आप नए पैटर्न के अनुसार आप एग्जामिनेशन लिख पाएँ। पुराने पैटर्न के अनुसार एग्जामिनेशन लिखने का तरीका आपको पता था, नए पैटर्न के अनुसार एग्जामिनेशन आप कैसे लिखेंगे, क्योंकि उसमें ओ एम आर मिलता था। ओ एम आर में आप क्या करते थे, एम सी क्यू को कलर करते थे। यहाँ एम सी क्यू जब आप आंसर बुकलेट मिलेगा तो उसमें लिखने का तरीका क्या है वो भी यहाँ पे साफ साफ नोटिफाई किया जैक ने, और अगर यहाँ पे मिस्टेक करते हैं तो सीधा नंबर काट देगा वो। बाकी एग्ज़ाम का रूटीन में कोई चेंज नहीं, मैं फिर से रूटीन भी आज दिखा दूंगा कि रूटीन क्या है, उसमें कोई छेड़छाड़ नहीं। जो रूटीन आपके पास पहले से था वही रूटीन है, बस उसका समय सिर्फ बदल दिया गया है। वहाँ चूँकि दो समय था ना, डेढ़ घंटे का M C Q O M R था, डेढ़ घंटे का सब्जेक्टिव था, उसको हटा दिया गया और तीन घंटे का कर दिया गया। तो वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे। पहले इसको समझिए कि क्या दिया है नोटिफिकेशन में। और इससे पहले नोटिफिकेशन में जाने से पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आप कॉमर्स और आर्ट्स के स्टूडेंट हैं और जो इस बार 2024 में ट्वेल्थ का एग्ज़ाम देने वाले हैं, उनके लिए Commerce World Hazaribag अपने एप्लीकेशन पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का पूरा कलेक्शन लेकर आ रहा है। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का पूरा कलेक्शन लेकर आ रहे हैं, सिर्फ क्वेश्चन नहीं, उसका आंसर भी हम आपको देंगे। अगर आप Commerce World Hazaribag में जो बच्चे ऑनलाइन पढ़ रहे हैं उनके लिए फ्री है, याद रखिएगा। जो बच्चे ऑनलाइन एडमिशन लिए हैं, ऑनलाइन पढ़ रहे हैं, उनके लिए फ्री है। जो बच्चे नहीं पढ़ रहे हैं, अगर वो चाहते हैं कि हमारे पास भी प्रॉपर नोट्स हो जिसको पढ़ के हम फाइनल एग्जाम की तैयारी कर सकें और उसका एग्जाम बेहतर तरीके से दे सके, तो Commerce World Hazaribag अपने एप्लीकेशन के ऊपर, अपने ऐप के ऊपर क्या क्या सुविधा देने वाला है वो मैं आपको बता देता हूँ कि कौन कौन सी सुविधाएं Commerce World Hazaribag के एप्लीकेशन के ऊपर मिलेगी। तो सबसे पहला जो एप्लीकेशन के ऊपर सुविधा है वो है पीडीएफ नोट्स आपको मिलेगा चैप्टर बाय चैप्टर, यानी यूनिट बाय यूनिट सारा पीडीएफ नोट्स आपको मिलेगा। साथ ही साथ क्या करेंगे हम लोग, अपना मॉडल क्वेश्चन बनाते हैं, और ये जो हम लोगों का मॉडल क्वेश्चन बनता है ना, वो पिछले साल जितने भी एग्जाम में आए वो क्वेश्चन हैं जैक में, हर चैप्टर बाय चैप्टर हम लोग टेस्ट यहाँ लेते हैं, वो मॉडल क्वेश्चन विथ आंसर आपको हम देंगे। आंसर के साथ मॉडल क्वेश्चन रहेगा जो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। साथ ही साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन रहेगा, पी वाई क्यू रहेगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दिया रहेगा। और हम लोग अपने यहाँ क्वेश्चन बैंक जो अभी जैक जारी किया है वो हम आपको देंगे। इतना सारा सुविधा हम आपको देंगे। इसका वीडियो लेक्चर भी मिलेगा। अगर आप ये बैच परचेज करते हैं तो इसका वीडियो लेक्चर भी आपको मिलेगा, इस पीडीएफ नोट्स मिलेगा, पीवाईक्यू क्वेश्चन बैंक और इसका वीडियो लेक्चर भी आपको साथ ही साथ मिल जाएगा। इसके लिए क्या करना होगा, इस सुविधा का लाभ ये कॉमर्स और आर्ट्स दो सब्जेक्ट के लिए भी अवेलेबल है, कॉमर्स और आर्ट्स के लिए। साइंस के लिए भी हम लोग स्टार्ट करें तो साइंस वाले बच्चे भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। साइंस के लिए भी हम लोग इसका स्टार्ट कर दिए हैं। तो ये कोर्सेज कॉमर्स, आर्ट्स और साइंस के लिए सिर्फ एग्जामिनेशन 2024 के लिए जो ट्वेल्थ में अभी है, इलेवंथ वाले के लिए भी अवेलेबल है। ध्यान दीजिएगा, ये क्लास इलेवंथ के लिए भी अवेलेबल है, सेम चीज़ क्लास इलेवंथ के लिए भी अवेलेबल है, बट इलेवंथ वाले में सब्जेक्टिव नहीं रहेगा, एमसीक्यू रहेगा। इलेवंथ वाले में सारा सुविधा एमसीक्यू मोड में रहेगा। तो जो बच्चे क्लास इलेवंथ में या क्लास ट्वेल्थ में हैं, कॉमर्स के हैं, आर्ट्स के हैं और साइंस के हैं, उन सारे बच्चों को ये सुविधाएं मेरे ऐप में मिलेगी। क्या करना होगा उसके लिए, तो Commerce World Hazaribag का ऐप प्ले स्टोर से इंस्टॉल करना होगा। प्ले स्टोर में जाके Commerce World Hazaribag का ऐप इंस्टॉल कर लीजिए। ऐप इंस्टॉल करने के बाद उसमें आप लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन करने के बाद ऊपर नीचे स्टोर में जाएंगे, स्टोर में ऊपर सर्च बॉक्स होता है, वहाँ पे सर्च करेंगे। अगर आप साइंस के स्टूडेंट हैं ट्वेल्थ के, तो लिखेंगे ट्वेल्थ क्रैश कोर्स के नाम से मिल जाएगा आपको। तो ट्वेल्थ के साइंस, आर्ट्स, कॉमर्स सब लोग क्रैश कोर्स में मिलेगा। Crash course commerce, crash course arts, crash course science. अगर आप इलेवंथ के हैं तो वहाँ पे खुद मिलेगा, स्टडी मटेरियल के तौर पर भी मिलेगा एक। अगर आप चाहते हैं कि इसका पूरा वीडियो लेक्चर मिले तो पूरे वीडियो लेक्चर के लिए एक हज़ार फी है, सारा क्लास ए टू जेड पूरा टॉपिक का वीडियो लेक्चर मिलेगा, एक हज़ार फी है। और अगर आप चाहते हैं कि नहीं सर केवल हमको नोट्स मिले तो नोट्स के लिए केवल दो सौ फी है। तो अगर आप नोट्स चाहते हैं तो दो सौ वाला कोर्स खरीदेंगे, और आप वीडियो लेक्चर सारा चाहते हैं तो एक हज़ार वाला कोर्स खरीदेंगे। दोनों आपके पास अवेलेबल है। ये क्लास इलेवंथ और क्लास ट्वेल्थ दोनों के लिए। तो जो इलेवंथ के बच्चे हैं इलेवंथ का सर्च करेंगे वहाँ पे, ट्वेल्थ के बच्चे हैं ट्वेल्थ का सर्च करेंगे। अगर किसी तरह की परेशानी हो तो मेरा नंबर है nine double seven one five eight zero six three two, इस पर आप कॉन्टैक्ट मुझे कर सकते हैं और मैं आपको सुविधा हेल्प कर दूंगा आपके कोर्सेज़ को परचेज करने में। तो ये है। और एक और नोटिफिकेशन मैं दे दूं कि ये तो 2024 के एग्ज़ाम के लिए जो बच्चे भी क्लास इलेवंथ में हैं और 2025 में एग्ज़ाम देंगे उनके लिए हम लोग नया बैच अनाउंस करने जा रहे हैं ऑनलाइन में। ये झारखंड में फिर मैं बता दूं कि चूँकि मैंने पिछले साल झारखंड में 100 बच्चे को ऑनलाइन पढ़ाया कॉमर्स में और आर्ट्स में। अब इस साल हम लोगों का प्लान है कि कॉमर्स, आर्ट्स और साइंस का क्लास ट्वेल्थ का और क्लास इलेवंथ का, तो अभी तो क्लास ट्वेल्थ से स्टार्ट होगा, फरवरी 2024 से हम लोग स्टार्ट करेंगे क्लास ट्वेल्थ के लिए जिनका एग्जाम 2025 में होने वाला है। तो वैसे बच्चे जो ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं, जिनके पास अच्छी सुविधा नहीं मिल पा रही है एजुकेशन के मामले में, अच्छे एजुकेशन अच्छी एजुकेशन उस तक नहीं पहुंच पा रहे बच्चों तक और परेशान है बच्चा पढ़ने के लिए, तो वो Commerce World Hazaribag से जुड़ सकता है। प्ले स्टोर से जाके ऐप इंस्टॉल कर लीजिए। वहाँ पे जो हमारा नया बैच होगा उसका एक सब्जेक्ट का फ़ी एक हज़ार है पूरे साल का, एक सब्जेक्ट का फ़ी एक हज़ार है। सोचिए कि एक साल में हम एक हज़ार आपसे ऑनलाइन में ले रहे हैं और ऑफलाइन में तीन तीन हज़ार सब्जेक्ट का फ़ी लिया जाता है। और आपको ये उससे बेटर सुविधा, क्योंकि इसमें आपको लाइव क्लास मिलेगा, रिकॉर्डेड वीडियो मिलेगा, पीडीएफ नोट्स मिलेगा, एमसीक्यू टेस्ट मिलेगा और सब्जेक्टिव टेस्ट मिलेगा। साथ ही साथ प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चंस हैं उसका पूरा सॉल्यूशन कराया जाएगा। तो कंप्लीट हम लोग पैकेज यहाँ देने वाले हैं ये हम लोग इस कोर्सेज के अंदर। तो वो हम लोग बाद में एक वीडियो बना के लॉन्च करेंगे, आप वेट कीजिएगा, इसी चैनल के ऊपर जाएगा वीडियो, तो आपको फ़ायदा होगा। अभी मैं ये सारा चीज़ आपको बता दे रहा हूँ वो सिर्फ आपकी जानकारी के लिए, ताकि आपको किसी तरह का प्रॉब्लम ना आए। देखिए यहाँ पे लिखा क्या है, जो ये लिखा है कि सारे स्कूल के शिक्षकों को भेज दिया गया, सब कुछ भेज दिया गया, वो ठीक है। यहाँ देखिए मेन जो मेजर पॉइंट है वो ये है कि परीक्षा किस टर्म में होगी, तो परीक्षा जो है दो टर्म में होने वाली थी ना, वो अब एक ही टर्म में होगी। देखिए यहाँ लिखा है वर्ष 2024 की माध्यमिक और इंटर परीक्षा एक ही टर्म में ली जाएगी, ये तो ठीक है, एक ही बार में एग्जाम होगा। वर्ष 2024 में जो एग्जाम ले, लेने वाले उसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन तीस ही हो गए, तीस क्वेश्चन मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे और पचास नंबर जो है वो सब्जेक्टिव होगा और बीस नंबर इंटरनल असेसमेंट होगा। ये हम लोग देख चुके हैं। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट बात लिखा है कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में चार विकल्प रहेंगे। कोई बच्चा कल पिछले वीडियो में कमेंट करके पूछ रहा था कि चार ऑप्शन रहेगा कि नहीं रहेगा, तो एमसीक्यू जो रहेगा उसमें चार ऑप्शन रहेगा, ए बी सी और डी, चार ऑप्शन दिए रहेंगे, चारों जो सही वो आपको लिखना है। कैसे लिखना है वो भी दिया है बहुत अच्छे से, सही उत्तर के चयन हेतु दिए जाएंगे, ठीक है। इनमें से सही विकल्प के साथ उसमें अंकित उत्तर को भी उत्तर पुस्तिका में लिखना होगा। आज हमारे यहाँ टेस्ट था, आज संडे है और हमारे यहाँ टेस्ट था, और टेस्ट में हम आज बच्चों को पहले ही बता रहे थे कि ये सिस्टम आएगा कि आप अगर उत्तर जो है, जैसे मान लियो एमसीक्यू दिया, चार ऑप्शन दिया, तो बोलता है चार ऑप्शन खाली ए बी सी डी नहीं लिखना, उसका उत्तर भी लिखना है। जैसे एग्जाम्पल से यहाँ समझा दिया, अगर मान लो एग्जाम्पल दिया है कि प्रश्न संख्या अगर एक है और पहला प्रश्न संख्या का ऑप्शन में पहला में ए में है ए बी सी, बी में है एम एन ओ, सी में है पी क्यू आर और डी में है टी यू भी, एग्जाम्पल दिया है। तो अगर अगर हम मान लेते हैं कि प्रश्न संख्या सी सही है तो आंसर में आप सी खाली नहीं लिखेंगे। देखिए आंसर लिखना है प्रश्न संख्या वन का आंसर लिखेंगे सी, और सी में क्या है तो सी में क्या है पी क्यू आर, ये भी लिखना होगा। नहीं वन का सी लिख दिए, इतना में नहीं छोड़ना है कि आंसर वन का सी, वन के सी में जो लिखा हुआ है वो भी आपको लिखना होगा। तो ये बात ध्यान रखना है, नहीं तो काट देगा नंबर आपका। उसके साथ साथ नीचे लिखा है कि जो टेंथ वाले हैं उनको तो अलग तरीके का, टेंथ वाले में मिलता है सह पुस्तिका। सह पुस्तिका मतलब क्वेश्चन और आंसर एक ही में रहता है जी। टेंथ में आप एग्जाम देते हैं तो क्वेश्चन रहता है उसी में जगह छोड़ा रहता है, टेंथ का आंसर शीट अलग होता है, क्वेश्चन और आंसर उसी में रहता है, एक ही में जगह छोड़ा रहता है। लेकिन इंटरमीडिएट वाले को खाली पेपर मिलता है, तो चौबीस पेज का उत्तर पुस्तिका मिलेगा, चौबीस पेज का आपको आंसर बुकलेट मिलेगा और उसी आंसर बुकलेट में आपको सारा आंसर लिखना है। ध्यान ये रखना है, बहुत अच्छा लिखा है यहाँ पे कि सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन एक जगह पे, सारे वेरी शॉर्ट आंसर एक जगह पे और सारे लॉन्ग आंसर एक जगह पे लिखेंगे, ये चीज़ ध्यान रखना है। और जो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन वो भी एक जगह पे, एक ही जगह पे रहेगा। और यहाँ लिखा है, देखिए लास्ट में लिख भी दिया है, यहाँ क्या लिखा है देखिए, बोलता है जिन प्रश्नों का उत्तर अंकित करना अनिवार्य होगा, ठीक है। ध्यान दीजिए है कि अगर आप क्वेश्चन लिख रहे हैं, जैसे very short answer type question अगर आप एक जगह पे लिख रहे हैं तो सारा क्वेश्चन एक जगह पे, लेकिन क्वेश्चन नंबर ऐसे मेंशन कीजिए थोड़ा बड़ा करके, क्वेश्चन नंबर टू और यहाँ आंसर, इस तरह से लिखना है आपको। ऐसा नहीं कि बहुत बच्चा ये देखो सही तरीका है, और कुछ बच्चा क्या करता है टू और लिखना शुरू कर देगा आंसर, आंसर तो कुछ नहीं लिखा, पता नहीं चलता ये पॉइंट है कि क्वेश्चन का आंसर है। इस बात को ध्यान रखना है इसको। तो ये इस तरह से लिखेंगे बड़ा। आगे लिखा है देखिए, परीक्षा आयोजन के कार्यक्रम तथा तिथि में किसी प्रकार का बदलाव नहीं किया गया है। ना तो कार्यक्रम यानी तो रूटीन चेंज हुआ है, ना डेट चेंज हुआ, कुछ भी चेंज नहीं हुआ है, सेम है। केवल परीक्षा आयोजन के समय को चेंज कर दिया गया। पहले क्या समय था देख लीजिए, पर पहले वाला समय, पूर्व निर्धारित समय। पहले हम लोग अगर मैट्रिक की बात करें तो नौ पैंतालीस से लेकर एक पाँच तक था, उसमें भी ऐसे ऐसे बटा था, नौ पैंतालीस से ग्यारह बीस तक पहले था ये, और ग्यारह पच्चीस से एक तक। इंटर का देखें तो पहले था दो से लेकर तीन पैंतीस तक और तीन चालीस से पाँच बीस तक, जबकि एक हटा दिया गया, इसको ख़त्म कर दिया गया, ये दोनों ख़त्म कर दिया गया। इसके जगह पे नया सिस्टम क्या लाया गया, यहाँ पे दो सीटिंग नहीं एक ही सीटिंग है। सेकेंड सीटिंग में एग्जाम होगा, दो बजे से लेकर पाँच पंद्रह तक एग्जाम होगा। ट्वेल्थ का दो बजे से लेकर पाँच पंद्रह तक एग्जाम होगा, याद रखना है। ट्वेल्थ का दो बजे से लेकर पाँच पंद्रह तक एग्जाम होगा और आंसर बुकलेट में मिलेगा दो बजे से पाँच पंद्रह तक। और इसका जो है नौ पैंतालीस से एक बजे तक एग्जाम होगा और नौ पैंतालीस से एक बजे तक आंसर बुकलेट भी मिलेगा। और परीक्षा कार्यक्रम में कोई बदलाव नहीं किया गया, तो कार्यक्रम तो आपके पास था ही, और अगर नहीं है तो कार्यक्रम मैं बता देता हूँ कैसा है। देखिए ये कार्यक्रम है आपके पास, परीक्षा कार्यक्रम अगर आपके पास नहीं, वैसे सब लोगों के पास था ही, है ना। तो ये कार्यक्रम आपके पास है, इसमें आप देख सकते हैं कि क्या क्या कौन से डेट में एग्जाम होने वाला है। जो कार्यक्रम पहले से था, कितना तारीख से शुरू होने वाला था, तो छः तारीख से शुरू होने वाला था, तो छः फरवरी, सात फरवरी, आठ फरवरी करके छः तारीख से लेकर छब्बीस तक गया था एग्जाम, याद रखिएगा छः तारीख से छब्बीस तक एग्जाम गया था। तो जैसा जिनका रूटीन था वो रूटीन में कोई छेड़छाड़ नहीं किया गया है, ना इसका समय बदला है, डेट बद, डेट बदला है, ना इसका सब्जेक्ट बदला है, केवल इसके समय में बदलाव कर दिया गया कि जब दो बार जो एग्जाम होने वाला था कि एक बार आंसर बुकलेट दीजिए फिर लीजिए फिर दीजिए, ये हटा दिया गया। सीधा दो बजे से लेकर इंटरमीडिएट का एग्जाम पाँच पंद्रह तक होगा एक बार में। लेकिन ध्यान ये रखें कि एम सी क्यू का जो आंसर लिखेंगे तो अगर क्वेश्चन नंबर वन का सी सही है तो वन का सी लिख के नहीं छोड़ना है, वन के सी में जो ऑप्शन दिया हुआ है वो भी लिखना है वहाँ पे, वन के सी में जो लिखा है वो भी बात पूरा वहाँ लिखना है ताकि आपको दिक्कत ना हो। अब यहाँ एक और समस्या आता है कि जो दस नंबर बढ़ा था वो किस में बढ़ेगा, वो अभी तक कंफर्म नहीं हुआ है। अभी तक जैक के द्वारा ये कंफर्म नहीं, दस नंबर जो बढ़ा था सब्जेक्टिव में वो किस में बढ़ेगा, very short answer, answer type question में, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन में या लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में, ये अभी भी सस्पेंस है। लेकिन उम्मीद कीजिए कि वेरी शॉर्ट आंसर टाइप या शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन में बढ़ना चाहिए, लॉन्ग में उम्मीद कम कीजिए। लेकिन जब तक नया नोटिफिकेशन नहीं आता तब तक हम लोग सिर्फ उम्मीद कर सकते हैं, इसमें कंफर्म कुछ भी नहीं बोला जा सकता। बट आप very short answer type question और शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन में भी इसकी तैयारी कर सकते हैं, ये ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो आप लगे रहिए अपने तैयारी में जी जान से, और रिजल्ट अच्छा होना चाहिए ऐसा मैं उम्मीद करता हूँ। हम लोगों से जितना सपोर्ट हो सकेगा उतना सपोर्ट मैं आपको दूंगा। और जैसे एग्ज़ाम होगा, एग्ज़ाम के जस्ट शाम में, जिस दिन एग्ज़ाम होगा एग्ज़ाम के शाम में इसी चैनल के ऊपर सारे सब्जेक्ट का पूरा लाइव आंसर आपको हम हम लोग देने वाले हैं, पूरा का पूरा आंसर आपको देने वाले हैं। आप अपना आंसर मिला लेना कि आपने जो लिखा वो सही लिखा या गलत लिखा। पूरा एमसीक्यू के साथ साथ सब्जेक्टिव का भी आंसर हम आपको दे देंगे ताकि आपको पता चले कि आप क्या लिखें। तो आप चैनल में बने रहिए, इसलिए सब्सक्राइब करके रखिएगा ताकि आपको तुरंत शाम में सही आंसर पता चल जाए और आप अपना मूल्यांकन कर सकेंगे कि आपका जो एग्ज़ाम हुआ है उसमें आपका मार्क्स कितना आने वाला है। Thank you.